Hello friends, welcome to my channel Cook Delightful. सर्दियों में हम सभी को मूंग की दाल का हलवा खाना बहुत पसंद होता है, तो आज मैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिए, जिससे ये दानेदार और टेस्टी सा हलवा आप घर पर बना सके। तो चलिए फिर जल्दी से वीडियो स्टार्ट करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाली इस तरह की सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। यहाँ मैंने एक कप मूंग की दाल को लिया है। मूंग की दाल को सबसे पहले हम साफ़ कर लेंगे और इसे बाउल में डाल करके साफ पानी से धो लेना है। मूंग की दाल को हम तीन से चार बार साफ पानी से रगड़ रगड़ कर धोएंगे, जिससे इसमें जो भी पाउडर है वो निकल जाए। इस तरीके से मूंग की दाल का हलवा बनाने का ये बहुत आसान तरीका है। इसमें ना तो हमें घंटों मूंग की दाल को भिगो के रखने की ज़रूरत है। तो यहाँ मैंने दाल को अच्छे से साफ़ कर लिया है और उसका पानी निकाल दिया है। अब इसे हम छन्नी में डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रख देंगे, जिससे जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी वो निकल जाए। अब इसे हम एक साफ़ कपड़े में, आप कॉटन का कपड़ा भी ले सकते हैं, उसके ऊपर डाल देंगे और दस मिनट के लिए इसे पंखे के नीचे ऐसे छोड़ देंगे, जिससे इसमें जो भी पानी है वो सूख जाए। दस मिनट हो चुके हैं और हमारी दाल का पानी भी सूख चुका है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ मैंने एक, एक कढ़ाई रख दी है और इस दाल को हम कढ़ाई में डाल देंगे। इस समय हमें इसमें कोई भी घी या फिर ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है, इसको हम ऐसे ही सूखा ही भूनना है। इस टाइम पर फ्लेम को हमें मीडियम टू लो रखना है और मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। अभी हमारी दाल भुन चुकी है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। तो इस समय हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल देंगे। तो यहाँ मैंने दाल को प्लेट में निकाल दिया है और इसे ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। दाल ठंडी हो चुकी है। अब इस दाल को ग्राइंडिंग जार में डालकर इसका दरदरा पाउडर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने दाल को पीस लिया है। इस तरीके का पाउडर हमें चाहिए। आप उंगली से इसे छुएंगे तो ये हल्का सा दरदरा आपको महसूस होगा। तो इसी तरीके का हमें तैयार करना है। अब यहाँ मैंने सेम कढ़ाई ली है, उसमें डाल देंगे हम तीन से चार चम्मच देसी घी। ये हलवा देसी घी में बहुत अच्छा लगता है। अगर आप ये नहीं डालना चाहते तो आप वनस्पति घी भी डाल सकते हैं। और इसमें डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स को हमें हल्का से क्रंची होने तक फ्राई कर लेना है। तो अभी ड्राई फ्रूट्स फ्राई हो चुके हैं, इसे हम निकाल लेंगे। सभी ड्राई फ्रूट्स को मैंने निकाल लिया है। अब इसमें हम डालेंगे हलवाइयों का सीक्रेट, जिससे ये हलवा दानेदार और एकदम खिला खिला बनकर तैयार होगा, तो वो है सूजी। तो यहाँ मैं एक टेबलस्पून सूजी डाल रही हूँ और एक टेबलस्पून ही डाल रही हूँ बेसन। इन दोनों को हमें धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए भून लेना है जब तक कि इसका कच्चापन ना निकल जाए। इसको भूनने में लगभग एक से दो मिनट का टाइम लगता है। अभी मैंने इसको भून लिया है। अब इसमें हमने जो दाल को पीस के रखा था उसको डाल देंगे।
और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें सेंक लेना है। दाल को हमने पहले से ही भून लिया था, इसलिए दाल को भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मूंग के हलवे में घी थोड़ा ज़्यादा ही होता है, इसलिए मैंने दो चम्मच घी यहाँ पे और डाल दिया है। और घी डालने के बाद इसे हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। हमारी दाल अच्छे से भुन चुकी है और इसमें कितना अच्छा कलर भी आ चुका है। तो इसमें इस समय हम दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं एक कप दूध डाल रही हूँ और थोड़े से दूध में मैंने केसर को भिगो के रखा है, इसको भी डाल देंगे। इससे इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। अगर आप केसर नहीं डालना चाहते तो आप केसर की जगह केसर फूड कलर भी डाल सकते हैं। और ये डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक कप दूध मैंने और डाल दिया है। यहाँ मैंने हलवे में आधा लीटर दूध यूज़ किया है और इसे डाल करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। दूध डालने के बाद इसे हमें अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेना है। आप देख सकते हैं इस समय इसका कलर एकदम वाइट हो चुका है, लेकिन धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो अब इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो चीनी आप मीठा आप इसमें अपनी पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी डालने के बाद इसको हमें लगातार चलाते हुए मिक्स कर देंगे। इसमें हम फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे। तो यहाँ मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें हम फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर डालेंगे। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसमें ऐसे ही रख सकते हैं। तो यहाँ इसको मैंने डाल करके मिक्स कर दिया है। अब लास्ट में जो घी बचा था उसको भी डाल देंगे। यहाँ मैं टोटल हाफ कप घी यूज़ किया है। अगर आप इसमें घी ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं तो आप इस समय घी ना डालें। तो घी डालकर हम इसे एक बार मिक्स कर देंगे। अब लास्ट में जो हमने ड्राई फ्रूट फ्राई करके रखे हैं उसको डाल देंगे और ये डालने के बाद एक बार मिक्स कर देंगे। हमारा हलवा बनकर तैयार है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ ये कितना अच्छा और कितना दानेदार हलवा बनकर तैयार हुआ है, एकदम शादियों वाला। अब हलवे को हम किसी भी प्लेट या फिर कढ़ाई में निकाल लेंगे और ऊपर से गार्निश कर देंगे बारीक कटे पिस्ते और बादाम से। तो लीजिए, तैयार है हमारा दानेदार हलवाई स्टाइल मूंग दाल हलवा। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you so much.